नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल पर आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन हिंदी लर्निंग चैनल पर लेकर आई है क्लास सिक्स के स्टूडेंट्स के लिए चैप्टर नंबर ट्वेल्व करण कारक तृतीया विभक्ति। Easy explanation, solve book exercise और वर्कशीट आपको इस वीडियो में मिलेगी। अभी तक जितने भी चैप्टर अपलोड हुए हैं मेरे चैनल पर इस बुक के, उसका लिंक इस वीडियो की प्लेलिस्ट में दे दिया गया है। आप क्लास सिक्स की प्लेलिस्ट दिव्यम संस्कृत की पाठ्यपुस्तक की ओपन करके देखेंगे तो आपको आपके सारे चैप्टर्स मिल जाएंगे। जो चैप्टर नहीं मिलेगा उसके लिए आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा और वीडियो जब अच्छे से समझ लें तो लाइक का बटन दबाए बिना मत जाइएगा। करण कारक तृतीया विभक्ति, द्वितीया विभक्ति आपने पढ़ी क्या होती है, जिसका चिन्ह होता है को, राइट, जिसमें पाठम, फिर मतलब द्वितीय विभक्ति के वर्ड्स लगने हैं, चाहे पुल्लिंग में लगे, चाहे स्त्रीलिंग में लगे, चाहे नपुंसक लिंग में लगे। जैसे मैं फल खाता हूँ, अहम फलम खदामी, ओके। जैसे अगर स्त्रीलिंग की बात करूँ तो आप बोल सकते हैं अध्यापिका बालान पाठ्यति, ठीक है। और अगर आप बात करते हैं नपुंसक लिंग की तो पुष्पम विना उद्यानम वृथा अस्ति, फूल के बिना उद्यान जो है बेकार है, बिना उपपद विभक्ति लगी हुई है। चलिए आज का पाठ शुरू करती हूँ। तृतीया विभक्ति जिसका चिन्ह होता है से के द्वारा, ओके। जैसे मैं कहूँगी तुम हाथ से लिखते हो तो आप लिखेंगे त्वम हस्तेन लिखसी। जिस साधन के द्वारा कार्य किया जाता है बच्चों उसे करण कारक कहते हैं। करण कारक का चिन्ह पता चल गया, से और के द्वारा, एग्जाम्पल पता चल गया। ये नीचे पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग के रूप दिए हुए हैं। जब प्रश्न निर्माण करना होता है ना तब हमें इनकी हेल्प की ज़रूरत पड़ती है। जैसे केन पुल्लिंग में एक व्यक्ति के लिए यूज़ किया जाएगा जब भी क्वेश्चन बनाना है, ठीक है। बालकेन जैसे और भी वर्ड्स आ जाए, पुत्रेन आ जाए, तब आप क्या करेंगे क्वेश्चन बनाने के लिए केन लगा देंगे। अगर बालकाभ्याम लिखा हुआ है यानी कि द्विवचन के लिए तो काभ्याम लगा देंगे। बालकई लिखा हुआ है यानी कि बहुवचन के लिए कई लगा देंगे, ठीक है। स्त्रीलिंग में तृतीया विभक्ति का एक वचन है बालिकया। इसी तरह नाक से सूंघते हैं तो नासिका, आ की मात्रा पीछे आ रही है, स्त्रीलिंग का शब्द है नासिकया, तो नासिकया के लिए क्वेश्चन बन जाएगा क्या जिग्रति या जिग्रंती, ओके। बालिका व्यायाम लिखा हुआ है जैसे दो बालिकाओं के लिए, तो क्वेश्चन जो बनेगा वो किससे सुनता है, का व्यायाम, ओके। उसके बाद काबी बालिका, बालिका भी यानी कि बहुत सारी बालिकाओं के लिए काबी यूज किया जाएगा। नपुंसक लिंग में फल के लिए अगर एक फल है तो फलेन, यानी कि क्वेश्चन बनेगा केन, दो फलों के लिए फलाभ्याम है तो काव्याम और फलई यानी कि कई। पाठ शुरू करूं, ध्यान से सुनिएगा, धीरे धीरे एक्सप्लेन करूंगी। जन कह पुत्रेन सह चलती, जन कह मतलब पिता, पुत्रेन यानी कि पुत्र के, सह मतलब साथ, चलती मतलब चलता है, ओके।
पिता पुत्र के साथ चलता है। न सूर्येन बिना लालिमा न भवति, सूर्य के बिना लालिमा नहीं होती। बालका नासिकया जिघ्रन्ति, बाल, बालक, बालिका नहीं है, बालकाः, बालक नाक से सूंघते हैं। नर पादाभ्याम चलती, आदमी या नर पैरों से चलता है, दो पैरों से चलता है। अहम हस्ताभ्याम नमामि, मैं दो हाथों से नमस्कार करता हूँ या करती हूँ। त्वम कर्णाभ्याम शृणोषि, तुम कानों से सुनते हो। अध्यापकः छात्राभिः सह गच्छति, अध्यापक छात्राओं के साथ जाता है। छात्राः पुष्पैः स्वागतं कुर्वन्ति, छात्र फूलों से स्वागत करते हैं। अध्यापकः छात्राभिः सह वदति, अध्यापक छात्राओं के साथ बोलता है। स नेत्राभ्याम अंधः अस्ति, वह आंखों से अंधा है। नेत्राभ्याम द्विवचन का शब्द है, ध्यान रखिएगा। अशोकः पादेन खंजः अस्ति, अशोक पैर से, क्योंकि पादेन जो है वो पुल्लिंग का एक वचन का शब्द है, पैर से लंगड़ा है। बालकाः मुखेन खादन्ति, बालक मुख से खाते हैं। जनाः पुस्तकेन पठन्ति, लोग पुस्तक से पढ़ते हैं। ते विद्या विनम्रा भवन्ति, वे विद्या से विनम्र होते हैं। अहम कलमेन लिखामि, मैं कलम से लिखता हूँ। वयम दूरदर्शनेन चलचित्रम पश्यामः, हम सब दूरदर्शन से चलचित्र देखते हैं, टीवी से, ओके, फिल्म देखते हैं। त्वम दूरभाष यंत्रेण वदसि, तुम टेलीफोन से बोलते हो। अहम संगणक यंत्रेण कार्यं करोमि, मैं मोबाइल सॉरी कंप्यूटर से कार्य करता हूँ। आपको पता है मोबाइल को संस्कृत में क्या कहते हैं? चलभाषी यंत्रेण, ओके, चलभाषी यंत्रेण मोबाइल के लिए टर्म यूज की जाती है, ध्यान रखिएगा। अश्वाः पादैः धावन्ति, घोड़े पैरों से दौड़ते हैं। स पादाभ्याम चलती, वह पैरों से चलता है। बालाः क्रीडनकैः खेलन्ति, बालिकाएं या बच्चियां या लड़कियां, कुछ भी लिख सकते हैं आप, कन्याएं बोल सकते हैं, खिलौनों से खेलती हैं। आवाम मुखेन खादावै, हम दोनों मुख से खाते हैं। आवाम दंतई च चरवावै, हम दोनों दांतों से चबाते हैं। फलई शरीरम पुष्टम भवति, फलों से, फल से नहीं, फलों से, क्योंकि फलई जो है वो बहुवचन का शब्द है तृतीया विभक्ति का, फलों से शरीर पुष्ट होता है। छात्रः कलमेन लिखती, छात्र कलम से लिखता है। बालकाः कंदुकेन क्रीडन्ति, बालक गेंद से खेलते हैं। गजाः पादैः चलन्ति, हाथी पैरों से चलते हैं। ओके स्टूडेंट्स, से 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 हर जगह आया, यानी कि ये तृतीया विभक्ति के वर्ड्स होते हैं। और संस्कृत में कलमेन, सूरेन, मुखेन, दूरदर्शनेन, इस तरह।
नीचे आपके शब्द दिए गए हैं, इन्हें पढ़िएगा जरूर। एक्सरसाइज में पहला क्वेश्चन है, वयम विद्यालयम गच्छामः, हम विद्यालय जाते हैं। कैसे जाते हैं हम? बस यान से, यानी कि बस यानेन। ओके, राधा कृष्ण के साथ नृत्य करती है तो सह लगा होगा तो चुपचाप कृष्णेन उठा लेना। ओके, क्योंकि सह की विभक्ति तृतीया के साथ ही लगती है, इसलिए कृष्णेन जो है तृतीया विभक्ति का शब्द है। अश्वधावती, घोड़ा पैरों से दौड़ता है तो पादई बहुवचन का शब्द है। सह सह वार्तालापम करोति, कहता है कि वह मित्रों के साथ वार्तालाप करता है, मित्रई। ओके, अहम क्रिकेट क्रीडां पश्यामि, मैं क्रिकेट का खेल देखता हूँ। कैसे? दूरदर्शन यंत्र से, तो दूरदर्शन यंत्रेन। एक पद में उत्तर दीजिए बच्चों। जना केन पठंती, लोग किससे पढ़ते हैं? पुस्तकों से, पुस्तकेन। ओके, किसके बिना लालिमा नहीं होती? सूर्य के बिना, सूर्येन। सर्वे क्या जिग्रंती, सभी किससे सूंघते हैं? नासिका से, यानी कि नाक से, नासिकया। सर्वे केन खादंती, मुख से, मुखेन। सब किससे खाते हैं? मुख से। लोग कैसे विनम्र होते हैं बच्चों? विद्या से, विद्या। ओके, रेखांकित पदों के आधार पर प्रश्न निर्माण करना है आपको। अब देखिए, वयम करना व्यायाम शृणु में, तो वयम का व्यायाम शृणु में, हम किससे सुनते हैं? हम कानों से सुनते हैं। क्वेश्चन बन गया। हाथी सूंड से जल पीता है, तो हाथी किससे जल पीता है? क्वेश्चन बन गया। शुंडेन की जगह केन लिख देंगे, किम की विभक्ति तृतीया की। ओके, अमर दांतों से चबाता है, तो दंतई बहुवचन का शब्द है तृतीया विभक्ति का, तो आप कई लगा देंगे, बहुवचन का शब्द है किम की विभक्ति का। अमर है कई चरवती, अमर किससे चबाता है? सा नासिका जिग्रति, मैंने ऊपर लिख के दिया है, वह किसके द्वारा सूंघती है? तो किसके द्वारा की संस्कृत हो गई? केया, किम की विभक्ति है स्त्रीलिंग में तृतीया की। ओके, कृष्ण राधा के साथ नाचती है, कृष्ण राधा के साथ नाचते हैं, तो कृष्ण किसके साथ नाचते हैं? केया सह नृत्यति। ओके, तालिका पूरी करनी थी, प्रथमा विभक्ति, द्वितीया और तृतीया। ध्यान रखिएगा यहाँ पर महिला के पीछे नहीं चलना है कि महिला वाली लाइन कंप्लीट कर दूं, नहीं। प्रथमा विभक्ति का शब्द है महिला, तो द्वितीया विभक्ति का पहला शब्द क्या होगा? महिलाम। तृतीया का पहला शब्द क्या होगा? महिला। इस तरह चलिए ये गाड़ी। ओके, प्रथमा विभक्ति भरी नहीं है, द्वितीया भरी है छात्रान, तो आप देखिए छात्रान कहाँ आता है? बहुवचन में आता है, तो प्रथमा में बहुवचन क्या होता है? प्रथमा विभक्ति में छात्राहा होता है बहुवचन, और तृतीया में छात्रई होता है। ठीक है, इसी प्रकार भिक्षुक है, भिक्षुकई बहुवचन तृतीया विभक्ति फिल किया हुआ था उन्होंने, हमने भिक्षु की पहले प्रथमा विभक्ति लगाई भिक्षुकाहा बहुवचन, फिर द्वितीया विभक्ति का बहुवचन भिक्षुकान, फिर भिक्षुकई। चरणौ दो चरण, द्वितीया विभक्ति भी चरणौ ही होती है और तृतीया चरणाभ्याम होती है। ठीक है, ये द्विवचन के शब्द है सारे। गीते गीते गीताभ्याम, क्लियर। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव पे आ जाइए।
Rewrite the sentences after changing the number of colored words as per direction given in the brackets. यानी कि कोष्ठक में दिए गए, कोष्ठक होता है ब्रैकेट, ब्रैकेट में दिए निर्देश के अनुसार रंगीन पदों का वचन बदलकर वाक्यों को दोबारा लिखिए। बालक है कंदुकेन क्रीडति, बालक गेंद से खेलता है, बहुवचन में बदलना है। अब कंदुकेन का बहुवचन क्या होगा? कंदुकई। ओके, कंदुक का बहुवचन आप तृतीया विभक्ति में देखेंगे कंदुकई होता है, तो आप लिख दिया यहाँ पर कंदुकई। जो कलरफुल है उसी की तृतीया विभक्ति के शब्द चेंज करने हैं जो आपको डायरेक्शन दी है ब्रैकेट में। किंचुक है, किंचुक मित्र के साथ पढ़ता है, द्विवचन में चेंज करना है। अब द्विवचन मित्राभ्याम होता है तो मैंने लिख दिया किंचुक दो मित्रों के साथ पढ़ता है। सैनिक शस्त्रों से युद्ध करते हैं तो शस्त्राभ्याम दो शस्त्रों से नहीं करेंगे ना, शस्त्रेन, सैनिक शस्त्र से युद्ध करता है, एक वचन। ओके, पिता पुत्र के साथ जाता है, द्विवचन लगाना है, पिता दो पुत्रों के साथ जाता है, पुत्राभ्याम लगा दिया। क्रियाकलाप किससे क्या होता है उदाहरण के अनुसार मिलाइए। चल भाषी यंत्रेन का उन्होंने एग्जाम्पल दिया, यानी कि मोबाइल से वार्तालाप की जाती है, राइट। रेल यानेन अन्य नगरम गम्यते, रेल जान से हम दूसरे नगर जाते हैं। दंडेन, दंडेन मतलब डंडा चलता है, दंडेन चल्यते। नौका से क्या होता है? नौकिया तिर्यते, तैरा जाता है ना नौका से। कंदुकेन से क्या होता है? गेंद से क्रीड्यते, और पुष्पई से स्वागतम क्रियते। सेल्फ असेसमेंट में पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित वाक्यों को शुद्ध कीजिए। जना नौकेन तरंती, अब बेटा जी जना नौकेन तरंती तो नौकेन का बहुवचन लगाना क्योंकि जना भी बहुवचन है, तरंती भी बहुवचन है, नौका भी आ जाएगा। मनुष्य पैरों से चलता है तो पादेन आ जाएगा। त्वम नासिका व्यायाम जिग्रसी, तुम नासिका से सूंघते हो तो नासिक्यास, त्वम एक वचन के लिए है ना, तो नासिका तृतीया विभक्ति का एक वचन लगा दिया। विपिन हाथ से लिखता है तो दो हाथों से लिखेगा, तो विपिन है हस्ताभ्याम लिखती। स द्विचक्रिका, द्विचक्रिका का एक वचन द्विचक्रिका, साइकिल से जाता है। ओके, एक गलती है बेटा जी यहाँ पर, विपिन हाथ से लिखता है उसका एक वचन हस्तेन होना चाहिए था, दो हाथों से थोड़ी लिखने बैठ जाएगा, सॉरी, यहाँ पर हस्तेन आएगा। ओके, मैं यहाँ करेक्शन करके दे रही हूँ आपको, हस्तेन लिखेंगे, हस्ताभ्याम नहीं लिखेंगे आप, हस्तेन वह हाथ से लिखता है, विपिन हाथ से लिखता है। ओके, चलिए आ जाइए आगे। सुकर्म वाले शब्दों में लाल रंग भरिए, दुष्कर्म वाले शब्दों में हरा रंग भरिए। सत्य भाषणम, अब ये सुकर्म है, अच्छा काम है, लाल रंग भर दीजिए। चौर्यम दुष्कर्म है, हरा रंग भर दीजिए। ईर्ष्या दुष्कर्म है, देशभक्ति सुकर्म है, अप्रिय भाषणम दुष्कर्म है, परोपकारम सुकर्म है, स्वाध्यायम सुकर्म है, समाज सेवाम सुकर्म है। तो सुकर्म में लाल रंग भरिए और दुष्कर्म में हरा रंग भरिए। आपकी बुक की एक्सरसाइज यहाँ हुई कंप्लीट। अब किसकी बात की जाएगी? अब बात की जाएगी वर्कशीट की। यस, अगर आपके स्कूल में अलग से वर्कशीट की बुक लगी हुई है तो करण कारक तृतीया विभक्ति में पहला क्वेश्चन आपके अभ्यास के लिए दिया है, अगर आपने चैप्टर को ध्यान से सुना है तो।
जनक सह भ्रमति, सह लगा हुआ है, मैंने पहले ही बता दिया, तृतीया विभक्ति उठा लेनी है। पुत्रेन सह भ्रमति, पिता पुत्र के साथ घूमता है। छात्र कलम से लिखता है, कलमेन लिखती। बालकाः बालक गेंद से खेलते हैं, कंदुकेन खेलंती। शरीर फलों से पुष्ट होता है, फल ज्यादा है, बहुवचन है तृतीया विभक्ति का, फलई। ओके। हाथी पैरों से चलते हैं, पादई। ओके, एक पद में उत्तर दीजिए बच्चों। नरः काभ्याम चलती, मनुष्य किससे चलता है? तो मनुष्य दो पैरों से चलता है, इसलिए द्विवचन है पादाभ्याम। तुम किससे सुनते हो? दो कानों से, कर्णाभ्याम। किससे प्रकाश होता है? सूर्य से, सूर्येन। छात्र किससे स्वागत करते हैं? बहुत सारे फूलों से करेंगे, पुष्पई हो गया बहुवचन। बालक किससे खाते हैं? बालक मुख से खाते हैं, मुखेन हो गया, ठीक है। अब प्रश्न निर्माण करना है, जो कि मैंने पहले पेज पे ही समझा दिया था जब चैप्टर शुरू किया था। बाला क्रीडन के खेलंती, जो लड़कियां हैं या कन्याएं हैं या बाला हैं वो गेंद से खेलती हैं, तो किससे खेलती हैं? कई हो गया, ठीक है। मनुष्य विद्या से नम्र होते हैं, तो मनुष्य किससे विनम्र होते हैं बेटा? केया, विद्या की जगह के आ जाएगा। हम दूरदर्शन से चलचित्र देखते हैं, फिल्म देखते हैं, तो हम किससे देखते हैं? केन आ जाएगा। हम मुख से खाते हैं तो केन आ जाएगा। सर्वे हस्ताभ्याम नमन्ति, तो सभी दो हाथों से नमस्कार करते हैं ना, तो काभ्याम आ जाएगा। रेखांकित पदानी बहुवचने परिवर्त्यत, रेखांकित अंडरलाइन शब्दों को बहुवचन में चेंज करना है। छात्रा की विभक्ति बहुवचन में, छात्र की, सॉरी छात्र की छात्रई, अध्यापक छात्र छात्रों के साथ आता है, अध्यापक छात्रा के साथ बैठता है। अब छात्रा की विभक्ति लगेगी स्त्रीलिंग में, छात्रा भी। ओके। जना पुस्तकेन पठंती, लोग पुस्तकों से पढ़ते हैं ना, तो पुस्तकई। फल से शरीर पुष्ट नहीं होता, फलों से होता है, तो फलई बहुवचन। बाला क्रीडनकेन खेलंती, बाला जो है वो गेंद से खेलती हैं, क्रीडन कई बहुवचन। तृतीया विभक्ति में लिखने हैं ये सारे शब्द, तो पूरी तृतीया विभक्ति फिल करके मैंने दे दी आपको। ओके, आगे व्याकरण पर पत्र है। पहला क्वेश्चन है रिक्त स्थान भरने का। जनाः पठंती, लोग पढ़ते हैं पुस्तक से, पुस्तकेन हो गया, ठीक है। बालाः खेलंती, क्रीडन कई हो गया, गेंद से, खिलौनों से खेलते हैं, सॉरी। बालकाः जिग्रंती, बालक नाक से सूंघते हैं, नासिक्या हो गया। छात्र स्वागत करते हैं फूलों से, पुष्पई हो गया, ज्यादा फूल है। अशोक पैर से लंगड़ा है, पादेन, ठीक है। कोष्ठक से शुद्ध शब्द चुनकर रिक्त स्थान पूरे कीजिए। रमा नाक से फूल सूंघती है, नासिक्या तृतीया विभक्ति। गजा पादई चलंती, पैरों से चलते हैं, हाथी ज्यादा है। छात्राः, जो छात्राएं हैं वो फूलों से स्वागत करती हैं, तो पुष्पई हो गया, छात्र हो गया, छात्र फूलों से स्वागत करते हैं, छात्राः, कुछ भी आप गेस कर सकते हैं, ठीक है। अहम नमामि, मैं दो हाथों से नमस्कार करती हूँ, तो हस्ताभ्याम। स अंधा अस्ति, तो दो आंखों से अंधा है, नेत्राभ्याम।
थर्ड क्वेश्चन में मंजूषा से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थान पूरे कीजिए। हम दांतों से चबाते हैं तो दंतई, ठीक है। अश्व पैरों से दौड़ते हैं घोड़े तो पादई। नागेश मित्रों के साथ घूमता है मित्रई। मैं कलम से लिखता हूँ कलमेन, क्योंकि एक ही कलम से लिखूंगा, बहुवचन तो नहीं लगाऊंगा। माता पुत्र के साथ चलती है पुत्रेन। उचित विभक्ति के प्रयोग से रिक्त स्थानों को पूरा कीजिए। अभिनव कलम से लिखता है कलमेन, अब तक तो पता चल गया हो गया, विद्या की तृतीया हो गई, लोग विद्या से विनम्र होते हैं। हाथी सूंड से जल पीता है, एक ही तो सूंड है, शुंडेन। अजीत दांतों से चबाता है, दंतई बहुवचन। तुम सब संगणक कंप्यूटर से कार्य करते हो, कंप्यूटर पर कार्य, कंप्यूटर के द्वारा कार्य करते हो तो संगणक यंत्रई, ओके। तुम सब है ना। <clears throat> आगे आ जाइए। एक मिनट स्टूडेंट, यहाँ पर संगणक यंत्रई की जगह संगणकन यंत्रेन कर लीजिए आप, कंप्यूटर से कार्य करते हैं, ओके, कंप्यूटरों से नहीं, यंत्रेन करना है आपको यहाँ पर वर्ड, यंत्रेन। यहाँ पर इसको काट दीजिए, ऐसे लिखेंगे, ये वर्ड तो लिखा ही हुआ है यंत्रेन, बस ये कर लो आप, ठीक है। निर्देश के अनुसार नीचे लिखी तालिका पूरी करनी है आपको। प्रथमा विभक्ति, द्वितीया और तृतीया। वर्ड दिया है परिश्रमेन, अब उसी के अकॉर्डिंग, परिश्रमेन के अकॉर्डिंग प्रथमा विभक्ति में वर्ड होता है परिश्रम है, द्वितीया में परिश्रमम, ठीक है, क्योंकि तृतीया विभक्ति का एक वचन था तो प्रथमा विभक्ति का एक वचन लगाना था, द्वितीया का एक वचन लगाना था। उसी तरह कंदुकान द्वितीया विभक्ति में बहुवचन में आता है तो प्रथमा विभक्ति का बहुवचन होता है कंदुकाहा और तृतीया का कंदुकही। बालक विभक्ति का बालकाहा प्रथमा विभक्ति लगा है, द्वितीया का बहुवचन बालकान, तृतीया का बालकई। उसी प्रकार गज और चटका। तो I hope ये चैप्टर बच्चों को समझाने में मैं सफल रही होंगी। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर देकर जाइएगा, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। Good bye.